हाथरस इस बार के चरण की कुणाल एक हॉट सीट मानी जा रही है। सत्तारूढ़ BJP ने आगरा की पूर्व मेयर अंजुला माहौर को मैदान में उतारा है, जो कि पहली बार चुनाव लड़ने जा रही हैं। किस तरह का माहौल आप वहाँ देख पा रहे हैं?
देखिए, मुकाबला तो है ही और मुकाबला त्रिकोणीय भी है। हाथरस की सीट पर भी और जो आसपास के तमाम सीट है उन पर भी। लेकिन हाथरस उस समय पूरी तरह से अंतर्राष्ट्रीय मंच पर आ गया। जिस गांव में हम खड़े हैं ये बूलगढ़ी गांव है। आपको याद होगा सितंबर 2020 जब इसी गांव में एक पूरी घटना ने इसको विश्व मंच पर, विश्व के माप मानचित्र पर ला करके खड़ा कर दिया था। यहाँ पर शुरुआत बूलगढ़ी गांव के के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पर आप सुरक्षा का इंतजाम की व्यवस्था आपको हम दिखा रहे हैं पीछे कि किस तरीके से बहुत सख्त है। हालांकि वोटर अभी कम आए हैं, लेकिन ये बूथ ऐसा है जहां पर वोटर महज 800 है, लेकिन इस पर नजर हर किसी की है। आपको याद होगा कि तब तमाम नेता, चाहे वो राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, Akhilesh Yadav और अलग-अलग विपक्षी पार्टियों के नेता यहाँ पर पहुंचे थे, इसी गांव में पहुंचे थे। हालांकि गांव बहुत समृद्ध नहीं है, गांव में अभी गरीबी का साफ तौर पर दिखाई देती है, लेकिन जो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है वो इस वजह से है क्योंकि कई सारी चीजों को लेकर के यहाँ से तय होना है। पूरे जो प्रदेश में इस समय चाहे दलित राजनीति की बात हो या बाकी जातिगत समीकरणों की बात हो, तो वहां का सिरा यहीं से जुड़ा हुआ है। और लगभग डेढ़ साल पहले जो पूरी घटना हुई उसको लेकर के एक माहौल पूरा गर्म हुआ था और वहीं से चुनावों की भी शुरुआत हुई। और ये जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश से लगता हुआ इलाका है हाथरस और अलीगढ़ यहाँ से बहुत दूर नहीं है, तो बहुत सारे समीकरणों को एक साथ समेटता हुआ यहीं से आलू बेल्ट भी शुरू होता है, जिसको कहा जाता है कि यहाँ पर आलू की पैदावार बहुत होती है और आलू ऐसा माना जाता है कि तमाम सब्जियों के साथ होता है। तो यहाँ पर जो बाजी मारेगा वो एक तरीके से, जिस तरीके से आलूओं, आलू का हर सब्जी के साथ गठबंधन होता है, तो शायद आने वाले समय में।
बिल्कुल। बिल्कुल ब्रज क्षेत्र में आने वाला हाथरस में इस बार जो चुनाव हो रहे हैं वो काफी अहम माने जा रहे हैं। Mainpuri से कुमार अभिषेक भी जुड़ गए हैं। कुमार अभिषेक का रुख करेंगे। कुमार अभिषेक, किस तरह की तस्वीरें आप दर्शकों तक पहुंचाएंगे? मतदान का वक्त तो शुरू हो चुका है, क्या वोटर्स के आने का सिलसिला शुरू हुआ?
आ, बिल्कुल मल्लिका, हम इस वक्त Karhal में हैं। Karhal वो सीट है जहां से खुद Akhilesh Yadav चुनाव लड़ रहे हैं। और पहले तो मैं आपको दिखा दूं इस, इस कॉलेज का दृश्य, क्योंकि इस कॉलेज का इतिहास भी जुड़ता है। आ, मुलायम सिंह यादव से। मुलायम सिंह यादव इस कॉलेज में पढ़े हैं, पढ़ाए हैं, यहाँ के संरक्षक हैं और Karhal जो है वो Mainpuri की इस वक्त की सबसे हॉट सीट है, क्योंकि खुद Akhilesh Yadav यहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं और तमाम नजरें इस ओर टिकी हुई हैं कि आखिर इस चुनाव का क्या होगा। लेकिन ये कॉलेज इस मायने में भी अहम है क्योंकि यादव लैंड दो उन्नीस सौ नवासी से 1989 से लेकर अभी तक अगर कोई जीता है तो सिर्फ कोई ना कोई समाजवादी सोशलिस्ट ही जीता है। 2002 में BJP ने इस सीट पर जीत दर्ज की थी, लेकिन बाद में सोनबरन यादव खुद भी समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए और, और तब से वो लगातार यहाँ के विधायक भी हैं। इस बार सबसे सुरक्षित सीट ये मानी जा रही है और इस सबसे सुरक्षित सीट पर खुद Akhilesh Yadav चुनाव लड़ रहे हैं। यहाँ का अगर सामाजिक ताना बाना आप देखें तो सबसे ज्यादा यादव वोट हैं, अड़तीस फीसदी उनके वोटरों की तादाद है, छह फीसदी मुसलमान हैं, यानी कि लगभग आधे के आसपास या आधे से थोड़ा सा कम जो वोटर हैं वो एक वो यादव मुस्लिम हैं। और यही इसी यही एक बड़ी वजह है कि इस इसे यादव लैंड का सबसे सुरक्षित सीटों में से एक माना जाता है।
बिल्कुल।
और आप अंदाजा लगाइए कि चाहे मोदी की लहर हो या कोई भी BJP की लहर हो, BJP कभी यहां पार नहीं पाई, सिर्फ 2002 को छोड़कर। तो तमाम जो नजरें हैं वो इस वक्त इसी पर टिकी हुई हैं। और यहां से SP सिंह बघेल जो कि केंद्रीय केंद्रीय मंत्री हैं मोदी सरकार में, वो Akhilesh Yadav को टक्कर दे रहे हैं। तो तमाम नजरें इस ओर टिकी होंगी कि आखिर इस Karhal का, इस Karhal विधानसभा का कौन जीतता है, क्योंकि सबसे ज्यादा नजरें यहीं पर।
बिल्कुल।